तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि पाँच के जी, तो देखिए इसको शॉर्ट में के जी लिखा जाता है, इसका फुल फॉर्म होता है ना, किस होता है किलो और जिस होता है ग्राम, यानी किलोग्राम। तो पाँच किलोग्राम टमाटर का मूल्य साठ रुपये है, तो अठारह किलोग्राम यानी अठारह के जी का मूल्य ज्ञात करें। दोस्तों मान लीजिए आप कहीं भी मार्केट गए हैं, क्या खरीदने, टमाटर खरीदने, तो अगर आप पाँच के जी टमाटर खरीद रहे हैं ना, तो आपको साठ रुपये देना पड़ रहा है। इसी के रेट से टमाटर ही लेना है सिर्फ अठारह के जी, तो इसका मूल्य कितना होगा ना, यही मूल्य आपको ज्ञात करना है। तो देखिए करना क्या है, काफ़ी आसान है। सबसे पहले क्वेश्चन में जो भी दिया है ना उसको ज्यों का त्यों लिखना है। तो लिखेंगे यहाँ पर सोल्यूशन, सोल्यूशन लिखेंगे। अब देखिए सोल्यूशन में क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या दिया है, तो पाँच के जी का मूल्य साठ रुपये, तो यहाँ, यहाँ पर लिखेंगे पाँच के जी। पाँच के जी का मूल्य दिया गया है कितना रुपये, तो साठ रुपये ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। हमको निकालना है अठारह के जी का, तो कैसे निकालेंगे, आसान तरीका क्या है। तो देखिए करना क्या है, सबसे पहला काम कि आपको यहाँ से एक के जी यानी वन के जी का मूल्य ज्ञात करना होगा। अगर आप यहाँ से वन के जी का मूल्य ज्ञात कर लेंगे ना, तो अठारह के जी, पंद्रह के जी, बीस के जी, पच्चीस के जी, यानी आप कितना हो के जी का मूल्य काफ़ी आसान तरीके से निकाल सकते हैं। तो देखिए करना क्या है, हमको सबसे पहले वन के जी का मूल्य पता करना है। तो जहाँ पर है पाँच के जी, वन के जी का निकालना है ना, तो डायरेक्ट यहाँ पर पाँच की जगह पर डायरेक्ट आपको वन कर देना है, के जी है तो के जी लिख देंगे। अब देखिए बराबर के राइट में यहाँ पर क्या, क्या है, पहले से साठ रुपये है, तो ये साठ रुपये रहेगा। अब देखिए मैंने पाँच की जगह पर वन कर दिया है, तो ये जो पाँच है ना बराबर के लेफ्ट साइड में है, और पाँच और के जी के बीच में यहाँ पर कोई भी चिन्ह नहीं ना, तो गुना का चिन्ह छिपा है। और जब कोई भी संख्या बराबर के लेफ्ट साइड में हो और गुना में हो, तो इस संख्या को बराबर के राइट में लाएंगे ना, तो भागा में यानी इसके बाटा में यहाँ पर लग गया, लग गया ना। अब देखिए करना क्या है, पाँच से काटेंगे साठ को, तो देखिए बारह पंजे होता है साठ, यानी साठ जो है ना पाँच से बारह बार में कट जाएगा, यानी वन के जी टमाटर का मूल्य हमारे यहाँ पर बारह रुपये जो है निकल कर आ चुका है। लेकिन क्वेश्चन के अनुसार हमको अठारह के जी टमाटर का मूल्य ज्ञात करना है, तो करना क्या है, काफ़ी सिंपल है। जब भी आपका वन के जी का मूल्य निकल जाए तो करना क्या है, अठारह के जी का निकालना है ना, तो यहीं पर बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड जो भी नंबर्स हैं, इन दोनों नंबर्स में आपको सिर्फ अठारह से गुना करना है, क्योंकि अठारह के जी का निकालना है, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पर देखिए पहले से एक है तो लिखेंगे एक गुने अठारह के जी है तो के जी। और देखिए बराबर के राइट में यहाँ पर बारह रुपये है, तो बारह गुने इसमें भी आपको अठारह से गुना करना पड़ेगा और रुपए है तो रुपए। अब देखिए जब एक का गुना करेंगे अठारह में ना, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका अठारह के जी।
अब देखिए बारह गुना करना है अठारह में, तो देखिए जब अठारह गुना करेंगे दो में तो अठारह दूना छत्तीस का छः हासिल तीन, और फिर अठारह गुना करेंगे एक में तो अठारह कम अठारह और तीन हासिल जोड़ेंगे ना तो आपका हो जाएगा इक्कीस, यानी अठारह के जी टमाटर का मूल्य आपका दो सौ सोलह रुपये निकल कर आ गया। और इसी तरीक़ा से आपको कोई भी किलोग्राम का हिसाब करना है। तो ये रहा हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन और मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। इसको सॉल्व करने के बाद आप कोई भी किलोग्राम का क्वेश्चन काफ़ी आसान तरीका सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए करना क्या है, हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है, देखिए क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। क्वेश्चन कह रहा है कि 10 केजी यानी 10 किलोग्राम आलू का मूल्य एक सौ तीस रुपये है तो दो किलोग्राम और 200 ग्राम का मूल्य ज्ञात करें। दोस्तों इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में दिया क्या है, तो 10 केजी आलू का मूल्य एक सौ तीस रुपये दिया गया है और हमको निकालना है दो केजी और 200 ग्राम, यानी केजी में भी निकालना है और ग्राम में भी निकालना है। यानी इस क्वेश्चन में किलोग्राम के साथ साथ किलोग्राम का जो छोटा भाग है ग्राम, उसका भी हिसाब करना हमको सीखना है। तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन में सबसे पहले दिया है दस के जी का मूल्य एक सौ तीस रुपये, तो सॉल्यूशन में इसी को सबसे पहले लिखेंगे। सॉल्यूशन क्या लिखेंगे, दस के जी है ना, तो दस के जी का मूल्य एक सौ तीस रुपये दिया गया है ना, इसी को सबसे पहले क्वेश्चन में लिखेंगे। हमको निकालना है दो के जी दो सौ ग्राम का मूल्य, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ से हम वन के जी का मूल्य निकालने का प्रयास करेंगे, जिससे क्या होगा ना कि हमारा दो के जी का मूल्य निकल जाएगा। और जब दो के जी का मूल्य निकल जाएगा तो हम उस वन के जी को, जो वन के जी का निकालेंगे ना, उसको हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, अब उसके सहायता से हमारा दो सौ ग्राम का भी मूल्य निकल जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हमको यहाँ से वन के जी का मूल्य किसी भी तरह से निकालना है। तो देखिए करना क्या है, जहाँ पर दस के जी यहाँ पर डायरेक्ट आपको वन के जी कर देना है, क्योंकि सबसे पहले वन के जी का निकालना है। अब देखिए बराबर के राइट में पहले से एक सौ तीस रुपये है तो एक सौ तीस रुपये रहेगा। अब देखिए दस के जगह पर मैंने वन कर दिया, तो ये जो दस से बराबर के लेफ्ट साइड में है और दस और के जी के बीच में यहाँ पर कोई भी चिन्ह है ना, तो गुना का चिन्ह छिपा है। और आपको पता होगा कि जब कोई भी संख्या बराबर के लेफ्ट साइड में रहता है, गुना में रहता है ना, तो इस संख्या को बराबर के राइट में लाएंगे तो भागा में यानी इसके बाटा में यहाँ पर लग जाएगा। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तेरह में भाग करेंगे वन से तो आपका तेरह ही होगा, यानी वन के जी का जो मूल्य है ना हमारा सिर्फ तेरह रुपये निकल कर आ चुका है। अब देखिए करना क्या है, जब वन के जी का मूल्य निकल गया, हमको दो के जी का निकालना है सबसे पहले, तो हम यहीं पर बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड दोनों तरफ सिर्फ दो से गुना करेंगे और हमारा दो के जी का मूल्य निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, वन है ना, तो वन में दो से गुना करेंगे तो आपका हो जाएगा दो के जी।
यहाँ पर तेरह इसमें दो से गुना करेंगे तो तेरह दूना का छब्बीस रुपये हो जाएगा। यानी टू के जी का जो मूल्य होगा ना, यहाँ पर टू के जी का मूल्य छब्बीस रुपये होगा। और ये जो है हमारा पहला स्टेप क्लियर हो गया, दो के जी का मूल्य निकल गया। अब हमको दो सौ ग्राम का भी मूल्य ज्ञात करना है। तो देखिए करना क्या है, यहाँ पर जो वन के जी का मूल्य आया है ना, इसी के सहारे हम दो सौ ग्राम का मूल्य निकालेंगे। कैसे निकालेंगे देखिए, जो वन के जी होता है ना, इसको हमको ग्राम में कन्वर्ट करना होगा। तो वन के जी आपका एक हज़ार क्या होता है, एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है। वन के जी यानी वन के जी एक हज़ार जी यानी एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है। यह आपको याद कर लेना है, वन के जी एक हज़ार ग्राम के बराबर। अब देखिए वन के जी का मूल्य तेरह रुपये है ना, तो एक हज़ार ग्राम का भी मूल्य आपका तेरह रुपये ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने के जी को जी में कन्वर्ट किया है, ना कि रुपए को पैसा में। ये तो जेम का त्यों रहेगा ना। तो अब देखिए ये हमारा आ गया, हमको निकालना है 200 ग्राम का मूल्य। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले 100 ग्राम का मूल्य निकालने का प्रयास करेंगे, उसके बाद 200 ग्राम का मूल्य काफ़ी आसान तरीके से निकल जाएगा। तो देखिए 100 ग्राम का मूल्य कैसे निकलेगा, देखिए यहाँ पर क्या है, 1000 ग्राम है। अगर इसमें से ये वाला एक जीरो कम करते जाए ना तो हमारा 100 ग्राम हो जाएगा ना। तो देखिए बराबर मतलब होता है बटा, और बटा में संख्या कटता है तो बराबर में भी कटेगा। देखिए बराबर के लेफ्ट साइड इस एक जीरो को हम काट देंगे, इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, बराबर के राइट में एक जीरो काटे हैं ना, तो बराबर के राइट में जो भी नंबर है इसमें दाहिने तरफ से एक अंक छोड़ के यहाँ पर आपका दशमलव लग जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो 100 ग्राम है ना, इसका मूल्य आपका एक दशमलव तीन रुपये निकल कर आ चुका है। लेकिन हमको क्वेश्चन के अनुसार 200 ग्राम का मूल्य पता करना है। तो देखिए यहीं पर बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड दोनों तरफ सिर्फ दो से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इसमें भी दो से गुना और इसमें भी आपका दो से गुना। अब देखिए गुना करेंगे तो क्या होगा, जब दो का गुना करेंगे सौ में ना, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका 200 और ग्राम है तो ग्राम। अब देखिए यहाँ पर एक दशमलव तीन का गुना करना है दो में, तो देखिए दो तिहाई के हो जाएगा आपका छः, दशमलव है तो दशमलव और दो एकम दो, यानी दो दशमलव छः हो जाएगा रुपये है तो रुपये। अब देखिए करना क्या है, 200 ग्राम का मूल्य दो दशमलव छः रुपये निकल गया और यहाँ पर हमारा दो के जी का मूल्य आ गया है और 200 ग्राम का भी मूल्य निकल गया। तो दो के जी दो सौ ग्राम का मूल्य कितना होगा, तो छब्बीस रुपये यहाँ पर और यहाँ पर टू पॉइंट सिक्स रुपये, यानी दो रुपये और पॉइंट के बाद जो होता है पैसा होता है, तो दो रुपये साठ पैसे या दो रुपये छः पैसे इसको मान सकते हैं। तो छब्बीस में दो जोड़ेंगे ना तो आपका हो जाएगा अट्ठाईस रुपये और पॉइंट छः, यानी पॉइंट छः, तो इसको साठ पैसा भी आप मान सकते हैं। तो अट्ठाईस रुपये छः पैसा ये आपका दो के जी और दो सौ ग्राम का मूल्य होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दो के जी प्लस दो सौ ग्राम is equal to आपका ये आ जाएगा। और इसी तरीका से आपको kilogram ka hisab करना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर पहले बार आए हैं ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी जो भी math की तैयारी हमेशा चलती रहेगी और आपका math काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा।